एटू सर कॉलेज सिल्वर मेटल से पास होने के बाद उन्हें जॉब का लेटर भी मिल गया था मगर वो जॉब एक साल के बाद लगने वाली थी उनके पास खूब टाइम था तो उन्होंने अपने समय का उप्यों करते हुए अपनी पहली एक 11,000 की नौकरी शुरू कर दी उसके बाद फिर किसी कॉलेज से 20,000 का भी ओफर आया उसी बीच इनको एक इंस्टिटूट में पढ़ाने का ओफर भी मिला और यहाँ एटू सर ने अपनी महिनत और पढ़ाने की विशेश शेली की वजह से उस बन पढ़े इंस्टिटूट को 2 साल के अंदर ही चमका दिया इसके लिए एटू सर रात को 2-2 बजे तक पोस्टल चिपकाया करते थे और दिन में बच्चों को पढ़ाया करते थे इसके बाद एटू सर को लगा मेरा लाइब सेट हो गया है लेकिन उनकी इतनी महिनत के बावजूद इंस्टिटूट के मालिक ने अर्विन अरोरा को धोका दे दिया और उनको वहां से निकाल भी दिया मोटिवेशन के कि अर्विन अरोरा सर कहते हैं कि अपने जीवन में एक बात हमेशा याद रखना कि लोग आपको अपनी अकात बताएंगे लोग आपको जिलिगी के हर मोड पर नीचे दिखाने की कोशिश करेंगे लेकिन आप उनके तानों को द्यान से सुनो अपने दिमाग में बिठा लो परंतु उसका जवाब कभी पलट कर मत देना क्योंकि जिस दिन आपने जवाब दे दिया तो आप उन उचाईयों को हासिल नहीं कह सकते जो आप करना चाते हैं